आप सभी एक चीज़ से बहुत ही ज़्यादा परेशान थे कि आप सभी जो अपना व्हाट्सअप व्हाट्सअप वेब के माध्यम से अपने लैपटॉप में, अपने मोबाइल में, अपने दूसरे फ़ोन में इस्तेमाल करते थे, वो आप सभी का बार-बार लॉग आउट हो जाता था। इस चीज़ का एक सॉल्यूशन था, वो क्या था कि आप सभी को व्हाट्सएप वेब में लॉगिन करते समय एक ऑप्शन देता था, कीप मी साइनेड इन। अगर आप इस ऑप्शन को टिक करके अपने व्हाट्सएप को अपने व्हाट्सएप वेब में स्कैन करते तो आपका जो व्हाट्सएप वेब था वो ऑटोमेटिक लॉग आउट नहीं होता। लेकिन इन सभी समस्याओं को देखते हुए व्हाट्सएप ने अपना एक नया अपडेट जारी कर दिया है। जो पहले आप सभी को यहाँ पे मल्टी डिवाइस बीटा दिखता था, उस चीज़ को अब व्हाट्सएप ने परमानेंट कर दिया है। मतलब कि अब आप अपने प्राइमरी फ़ोन को बिना ऑनलाइन रखे, यानी कि उसके अंदर डेटा ऑन है ऑफ है कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, उस फ़ोन के अंदर व्हाट्सएप है, बस इतना फ़र्क पड़ता है। लेकिन अब आप सभी अपने व्हाट्सएप वेब को बिना ऑनलाइन रखे भी यूज कर सकते हो। और एक नया अपडेट इसमें ये जुड़ चुका है कि अब आप सभी का जो व्हाट्सएप वेब है वो ऑटोमेटिक लॉग आउट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो आप सभी कीप मी साइनेड इन वाला ऑप्शन टिक करते थे उसे अब व्हाट्सएप ने परमानेंट ऑलरेडी टिक करके रख दिया है। मतलब कि जो नया अपडेट आया उसमें व्हाट्सएप ने क्या किया कि अब अगर आप नया व्हाट्सएप वेब ओपन करोगे तो आपको कीप मी साइनेड इन वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। वहाँ पे अब ये पहले से ही टिक हो चुका है। और नया अपडेट यहाँ पे आप देख लीजिए स्क्रीनशॉट कि ये आ चुका है। और अब आप सभी यहाँ पे कुछ इस तरीके से अपने व्हाट्सएप वेब को बिना ऑनलाइन रखे ही यूज कर सकते हो। तो दोस्तों अब आप सभी का एक समस्या तो दूर हो गया कि जो आप सभी का WhatsApp web automatic log out हो जाता था वो अब आपका लॉग आउट नहीं होगा। समझ गए? उम्मीद करते हैं कि आप सभी को ये अपडेट काफ़ी अच्छा लगा होगा और आप सभी इस वीडियो के माध्यम से कुछ नया सीख चुके होंगे। तो अब आप सभी के व्हाट्सएप के अंदर ये वाला update keep me signed in हमेशा के लिए कैसे मिलेगा, मतलब कि आपका व्हाट्सएप वेब हमेशा के लिए लॉगिन कैसे रहेगा, तो इसके लिए अपने व्हाट्सएप को जाकर प्ले स्टोर पे अपडेट कर लेना होगा।
तो उम्मीद करते हैं कि अब आप सभी इस वीडियो के माध्यम से अपने व्हाट्सएप वेब को हमेशा लॉगिन रख पाओगे। लेकिन अगर जिसका फ़ोन है, लाइक अगर आप अपने इस फ़ोन से जो आपका प्राइमरी फ़ोन है जिसका व्हाट्सएप वेब में आप यूज कर रहे हो, अगर यहाँ से लॉग आउट हो जाता है तो यहाँ पे आपका ऑटोमेटिक लॉग आउट हो जाएगा। वहाँ पे आप कुछ नहीं कर सकते हैं, ना व्हाट्सएप कर सकता है ना आपका ये लॉग आउट हो ही गया तो फिर ख़त्म, टाटा बाय बाय। तो बस आज की वीडियो के अंदर इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप सभी नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा। तो हम मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। Take care till then and good bye.